हेलो दोस्तों, मैं हूँ दीपिका, JayashFamilykitchen में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों, आज हम बनाएँगे अलसी के लड्डू, जो बहुत ही स्वास्थ्य के लिए सही होते हैं। तो ये देखिए, मैंने अलसी ली हुई है, मैंने इसे अच्छी तरह से साफ़ कर लिया है। तो दोस्तों, आप बताइए कि आपके यहाँ इसे क्या बोलते हैं? हमारे यहाँ इसे अलसी बोला जाता है। तो ये देखिए, मैंने डेढ़ कटोरी अलसी ली हुई है और एक कटोरी मैंने यहाँ तोड़ करके गुड़ लिया हुआ है। ये देखिए। तो अब हम चलिए बनाना शुरू करते हैं अलसी और गुड़ के लड्डू। तो उसके लिए मैंने इधर ले लिए हैं कुछ ड्राई फ्रूट्स। आप अपने हिसाब से ले लीजिए, आपको जो भी पसंद हो, कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो ये देखिए, मैंने इधर बादाम, किशमिश, पिस्ता, गोंद, खरबूजे के बीज, नारियल कद्दूकस किया हुआ गुड़, अलसी और आ, मैंने तर खरबूजे के बीज लिए हुए हैं। तो चलिए चलते हैं हम गैस की तरफ। तो हम सबसे पहले अलसी को भून लेंगे। आ, हम इसे धीमी गैस पर भूनेंगे ताकि ये हमारी जो अलसी है वो अच्छी तरह से भुन जाए और जले नहीं। तो हम इसे भून करके तैयार कर लेते हैं। ये देखिए, अच्छे से चटक गई है ये। ये देखिए, इसका कलर भी चेंज हो गया है। तो अच्छी तरह से भुन चुकी है ये। कंटिन्यू हम इसे चलाते हुए भून लेंगे। भुन गई है तो अब हम इसे एक बर्तन में निकाल लेते हैं और इसे ठंडा कर लेते हैं। तब तक हम इसे ड्राई फ्रूट्स को भून लेते हैं। तो फटाफट से हम सभी ड्राई फ्रूट्स को भून करके तैयार कर लेंगे। तो ये मैंने डाल ली है गोंद, ये भी भुन गई है। अब हम इसमें पिस्ते डाल देंगे और अच्छी तरह से भून लेंगे। ये भी भुन गए हैं। अब हम इसमें बादाम डाल करके भून लेते हैं। ये देखिए, भुन चुके हैं। अब हम इसमें किशमिश डाल देते हैं और अच्छी तरह से भून लेते हैं। अब हम इसमें काजू डाल दिए हैं हमने, इसे भी भून लेते हैं। अब हम इसमें मखाने डाल देते हैं, इन्हें भी भून लेते हैं।
ये देखिए, अब मैंने इधर खरबूजे के बीज और कद्दूकस किया हुआ नारियल लिया है, इसे भी हम धीमी गैस पर भून लेते हैं। तो ये देखिए, हमारी अलसी जो है ठंडी हो चुकी है। ये देखिए, अब हम इसे एक मिक्स जार में डाल के इसे अच्छी तरह से पीस लेते हैं। तो हमें फाइन पाउडर नहीं बनाना है, थोड़ा सा दरदरा रखना है। तो हम इसे पीस लेते हैं। ये देखिए, हमारी जो अलसी है वो पिस गई है। तो हम इसे एक बर्तन में निकाल लेते हैं और इसी तरह से हम पूरी अलसी को पीस लेंगे। तो ये देखिए, हमने जो ड्राई फ्रूट्स भून करके रखे हुए हैं तो हम इसे पीस लेते हैं। अगर आप चाहें तो इसे इसी तरह से ही लड्डू में डाल सकते हैं। तो लेकिन मैं इसे पीस लेती हूँ ताकि जब हम बच्चों को दें तो वो ड्राई फ्रूट्स निकाल कर फेंके नहीं और आसानी से वो खा लें। तो ये देखिए, हमने घी में अच्छी तरह से भूना था ड्राई फ्रूट्स को तो इस तरह से ये पेस्ट सा बन गया है इसका, ड्राई फ्रूट्स का। तो अब हम इसमें हम गुड़ डाल देते हैं और हमने इसमें किशमिश पीसी नहीं हुई है तो हम इसे ऐसे ही डाल देंगे। और जो हमने ड्राई फ्रूट्स पीसा था उसे डाल देते हैं। ये देखिए, इस तरीके से पेस्ट सा बन गया है, घी डला हुआ है इसी वजह से। और अब हम इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे चम्मच की हेल्प से। तो ये देखिए, अच्छी तरह से हम मिला लेंगे इन सभी चीज़ों को। ये देखिए, हमने सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिला लिया है। तब हम इसमें दो से तीन चम्मच घी ऐड करेंगे, तो डाल लेते हैं और इसे भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, घी भी हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब ये जो हमारा जो आ, पाउडर है अलसी और ड्राई फ्रूट्स का, अच्छे से मिक्स हो गया है। अब लड्डू बनने के लिए तैयार है ये। तो इस तरह से हम इसके लड्डू बना लेंगे। और दोस्तों, ये बहुत ही आसानी से लड्डू बन कर के तैयार हो जाते हैं। तो अगर आपके लड्डू नहीं बन रहे होते हैं या आपका जो आ, मसाला है वो थोड़ा सूखा सूखा है तो आप इसमें थोड़ा सा और घी ऐड कर लीजिए। तो उससे क्या होगा कि लड्डू आसानी से बन जाएँगे।
ये देखिए, इस तरह से इसे हम बर्तन में रख देते हैं और इसी तरीके से हम सभी लड्डुओं को बना करके तैयार कर लेंगे। ये देखिए, बहुत ही आसानी से बन करके तैयार हो रहे हैं। ये देखिए, इन्हें बनाने में ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है, फटाफट से बन जाते हैं। तो ये देखिए, हमने सभी लड्डुओं को बना करके तैयार कर लिया है। तो ये देखिए, एकदम हेल्दी हेल्दी लड्डू हमारे बन करके तैयार हैं। तो दोस्तों, अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।